हेलो दोस्तों कैसे आप लोग मैं अत्यसाम आपके साथ और जी एचनल एच प्रो में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ तो OSSTT 2021 2021 का OSSTT एक्जाम जो है समाप्त हो चुका है और आप लोगां का जो है काफी सारा कमेंट आ रहा था इस OSSTT एक्जाम को लेकर तो मैंने सु काउंटिंग में कम हो रहा है और सीवीटी के लिए अपलाए करे या नहीं और सीवीटी पर कैसे प्रश्ण आएगा यह सारे पर काफी सारी कोस्चिन थे मैंने सोचके एक वीडियो बना दूं टाकि सबका जो है डाउट क्लियर हो सके ठीक है तो कुछ कोस्चिन को मैं इंप अब तक कभी नहीं हुआ है पहली दफा हो रहा है वह भी आप लोग उसे आटेंड कर रहे है ठीक है तो पहली बार हो रहा है पता नहीं कैसे कोस्चिन आएगा लेकिन हम अगर ओसे टीडिक उस्चिन को आनल्यक्टिक करते हैं तो उससे पता चलता है राइटर का नाम कभी क कैसा आता है सिर्फ एक मार्क कभी कैसा आ जाता है एक दवा कुस्चिन आ था मैतली सरण गुप्त का साइद या सोधरा कवीता कि से लिखाया ऐसा कुस्चिन आया था तो OHSTT का सीलाबस और CBT का सीलाबस से में तो उसी हिसाब से कोस्चिन भी वैसे आएगा तो राइटर का नाम कभी कैसा आता है उस पे आपका ध्यान जो है राइटर का नाम तो आपको पता ही हो का ठीक है तो ऐसे कोस्चिन आने की संभावना जो है कम होती है और एक कोस्चिन है प्रिया बेहरा सर आप कबसे 11th क्लास की हिंदी को स्टार्ट करेंग दो पद गया है और विहारी का भी दोहा कंप्लीट हो चुका है मैं यह जो है भी चला था खतम हुआ और सीबीटी एक्जाम चल रहा है मैं इसी के अंदर ही जो है प्लस्टू का भी सुरू कर दोगा और एक मेसेज है साइनिंग विच सुना लिका सर 19 रहा थैंक्यू एटर लेला अपनों का पाई देखें मेहनत आप लोगों का होता है मेरा नहीं मैं बस आपको जैसे बोलते हैं कोई फंसा हुआ आदमी होता है उसको हाथ दिखाओ और ओस सामने से भी हाथ बढ़ाएगा तब ही उसके हाथ को पकड़के खीचा जा सकता है अगर सिर्फ मैं ही हाथ बढ़ाता रहूं आप सामने से ना बढ़ाएग फिर जो है उपर उठाया नहीं जा सकता तो यह जो है मेहनत आप लोगों का है मेरा नहीं मैं बस आप लोगों को थोड़ा बहुत हेल्प कर रहा था और एक मेसेज है के कल्लियानी सार में आपकी बहुत बढ़ी है हाँ ठीक सिलावस आपका जो है OSHTT एक्जाम का एक टेंटेटीब डेट है कि सेप्टेंबर सरी अक्टोबर सेकेंड वीक में होने वाला है तो इस दर्मियान जितनी हो सके मैं वीडियो बनाने की कोशिस कर रहा हूं लेकिन पूरा सिलावस कम्प्लीट हो या नहों इस बात की गरेंटी म और बाकी रहा जो गद्य पद्य विभाग है उससे भी मैं कोशिस कर रहा हूं ठीक है पोईट्री में भी कुछ है ये कोशिस कर रहा हूं पर कैसे मैं बोल दूँ के सब कुछ में कम्प्लीट कर पाऊंगा सिर्फ एक ही मौन्त बाकी है और एक कोस्चिन है मधूसमीता पंड सर मोरा बीयरे ओडिया एंड पॉल्टिकाल साइंस थिला बीडी हिंदी रे कोरी थिली दखिन भारत हिंदी प्रचार समी तिरू बीडी कोरी ची तो मूँं कंटाक्ट टीचर हिंदी पाईं स्ट्रीम औप्शन कौन करी विए देखिए आप बीडी हिंदी से की है मतलब हिंदी टीचर हिं आप जा कर आर्म में आप neither कर सकती तो मिडी हिंदी में है मतलब हिंदी के लिए किए और ऑ सबिक वे अपले कर कैई किज आप नेक्ट सुर्स स्थिन है संग्राव क्लास इन ओडिया लंग्वेज्च एक एक आपको पता है मैं जीगराफी वीडियो ब intrigued पर एक बंदा जो संग्राम स्वाई है वो कॉमेंट किये हैं मैं हिंदी में जोग्राफी नॉलेज कुछ जो है बेसिक नॉलेज ग्लोब और लॉटीचूड लैटिचूड पर दे रहा था तो उसका ओडिया वीडियो भी है आप जोग्राफी नॉलेज इन ओडिया जो लिखा है उस पे चेक कर सकते हैं उसका ओडिया वीडियो भी है आपको और एक कुस्चिन है सर सौय नंबर कुस्चिन वान हंड्रेड नंबर कुस्चिन जो था हिंदी व्याकरण का और आंसर ए होगा पैसेज पढ़कर समझिये बास्तर का डी होगा उडिया पुछा है हिंदी नहीं उच्चारन प्लीस चेक दो कुस्चिन देखे मैंने जो हिंदी ग्रामर से किया है मैं आपको ग्रामर पढ़ा रहा था तो इसलिए मैं टच पे था सिर्फ 2-3 मिनट लगा मु इस पर संका तो होती है यह अपने मर्ची पर डिपेंड करता है लेकिन मेरे खयाल से मैं जो भी आपको उत्तर दिया हूँ जो व्याकरन विभाग है OSHTT 2021 का वो मैं करेक्ट दिया हूँ आप देखना जब ऑफिसियल आंसर की निकले तो वैसे ही निकलेगा और एक चीज मैं आपको बताऊंगा अंत में कि ग्रेस मार्क कैसे पा सकते हैं कि कोस्चीन को कैसे चैलेंज कर सकते हैं और एक कोस्चीन है अर्जुन डलाई एक नंबर गलत हो गया सर हां मतलब 29 रखें यार थाटी से 29 रखना ये भी बहुत इतना आसान का काम नहीं होता 29 रखें तो भी बह है आपका सर सी बीटी वाई क्लास आनों तो ट्रांसलेशन सर आपनों को क्लास गुड़ा देखि लेए ठीके कंफिडेंस आसूची ठीक है बहुत बहुत सुक्रिया अपने अंदर होना चाहिए क्योंकि आदमी के अंदर अगर आत्म विश्वास होता है तो तभी आदमी सफ सफल हो पाता है विना आत्माइफस्वास के आदमी सफल नहीं होता देखिए जिसका एक्जाम में थोड़ा खराप रेजल्ट हो गया है तो जो बोलते हैं मैदान में लड़ने वाले तो जो गिर जाता है मैदान में उसकी हार नहीं होती जो गिर के उठने से इंकार कर देता है उसकी हार हो जाती है तो चलना लडखडाना संभलना यह जीवन का एक जो है ऐसे अंग बन गया है लेकिन आप जो है लडखडा कर फिर संभलते नहीं है तब आप हार जाते हैं ठीक है तो हारना मत जीवन एक संघर्ष है और जो संघर्ष करके जीवन में आगे बढ़ता है उसी कोई सफलता मिलती ह देखें डाइनसर जैसे जीव जो है आटमोस्पियर के साथ जो है अपने आपको आज़श्ट नहीं कर पाया संघर्ष नहीं कर पाया और आज जो है ऐसे जीवन में सब कुछ लाके देता है जो इसका भी OSHTT रेजल्ट लग रहा है कि मेरा खराब हो गया है आप फिर से ट्र बार मान जाएंगे उसके बाद बोलते हैं दिमाग पर निर्भर करता है जीत या हर यह अपने माइंड पर निर्भर करता है मान लिया तो हार है ठान लिया तो जीत है तो जिसका भी OSHTT ऐसे लग रहा है उनको के मेरा रेजल्ट जो है खराब होगा तो आप दुबारा ट्रा करने पर इंसान जरूर सफल होता है आप दुबारा ट्राई किजिए और नेक्स्ट कुस्चिन है रोजालिन पंडा सार हिंदी का बहुत अच्छा रहा पर पेडागोजी डिफिकल्ट था तो मेरी टोटल 83 और 84 आएगा सर मैं CBT अपलाई करूं या नहीं देखिए यह बहु विगए इसको लग रहा है उसको लग रहा है तो जरूर इंद को एकस्पिरियंस मिलेगा आप प्रोसेसिंग फी आई थिंग 600 है और स्च के लिए 300 मेबी तो आप इसको मढ आप experience gain कीजिए अगर इस साल experience लेंगे नेक्स्ट यर और सीवीटी आपको और भी आसान लगेगा और कभी-कभी ऐसा भी होता है आपको पांस साथ कुस्चिन पर चैलेंज हो जाता है कभी-कभी मैं बताऊंगा कुस्चिन चैलेंज कैसे होता है कैसे grace mark मिलता है तो उस समय जो चैलेंज हो गया तो आपको 90 यूही मिल जाएगा तो इसलिए cbt apply करने का चांस कोई ना छोड़े मेरे चैनल का कोई भी भी विवर हो या फिर अपने दोस्तों से भी बोलें कि आपको अगर लग रहा है कि मेरा OSS team में 60 मार्क रहेगा 50 रहेगा यानि मैं qualify नहीं कर पाऊंग लगता है कि आप कोई कोई कोश्चिन नहीं है उनको अच्छा लग रहा है मेरा इंडी वैद्यारती नहीं हो मैं आपको क्लियर कर दूँक और नेक्स्ट कोश्चिन है सुचित्र दास सार अपनों जो हिंदी ग्रामर रहो वीधी पढ़ई थिले से तिरु तीनी मर्क रहा आ कि इससे जो है तीन अंक आने वाले हैं तीन प्रश्ण आएंगे आप जो है उस वीडियो को अभी भी अगर नहीं देखे हैं या फिर देख लिए हैं उसको रिविजन करने और एक बार देख लीजिए क्योंकि सीवीटे पे भी जो कंपीटर बेस टेस्ट होगा कंपीटर के लिए उस पर भी तीन मार्क आने वाले हैं तो देखिए प्रकाशी नहीं नेक्स्ट आपका वार्टसप नंबर दीजिए मैं कोस्चीन पीडियाप बना के भेज़ दूगी तो ऐसे में मेरा वार्टसप नंबर तो काफी लोगों को मि वार्टसप नंबर में इंस्टाग्राम पे उन्हें दिया था क्योंकि मुझे कोस्चीन के आवश्यक्ता थी ठीक है बाकी जिसको नहीं मिला है ले कभी क्या करेगे मुझे इस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए मेरा इंस्टा आइडी है इसके आते साम डोड़ बाव वहाँ पर मुझे जो सवाल करेंगे मैं आपको जवाब दोंगा वार्टसप नंबर की कोई आवश्यक्ता नहीं पड़ते और जिसको वार्टसप नंबर मिल गया है उनसे यही रिक्वेस्ट है कि दूसरों को सेयार ना करने ठीक है ज्यादा कॉल आएगा मैं भी अपने ड्यूटी की क्रिपा आप पर भी वर्षे और नेक्स्ट कोस्टी नहां अम्रेज गिरी सर्फ प्लीज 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 तीन बार प्लीज है कुरुखेत्र का सर्ग दो और तीन बनाए ओ तीन सर्ग है इसलिए इन्हों ना तीन बार प्लीज प्लीज का आए मेरे पास आपका स समय है एक महिने का समय है तो सर्ग 2 और सर्ग 3 यह काफी लंबी कवीता है तो दिक्कत होती है प्रिपैरेशन करने में सारे चीज को पढ़ना होता है ठीक है तो ठीक है मैं कोसिस कर रहा हूं संजीब पतिल जो हिंदी व्याकरन पर कुस्चिन करने में उडिया में क्षा का उच्चारन खौ और यह होता है नहीं देखे ओडिया में भी असे होता है शिक्षक ऐसे ओडिया में भी विज्ञान बुक से देख सकते हैं मैंने जो व्याकरन का आपको अंसर बताया है सब्सक्राइबंगाने फिर मई पंडा देंगे नमस्ते मेरी देधी और मेरी दोस्त भी चले हैं मैं सब्सक्राइब हमी चले इसके लिए तो आपको फिर से सुक्रिया ठीक हमेसा सर बोलना मुझे सर फिफ्टी फो का आंसर सामना थे जो ऑप्शन में यहां यह मुझसे भी गलती हो गई थे मैं बोल दिया था वहां पर स्यामला लेकिन उसका यह जो है एक कुस्छी नहीं था चीप की दावत उस बुधी का जो है बेटा जिसने कहा के मा हम जो है कहां पर वैठक में जो हम अपना करेंगे बैठक में बैठें गे और आप तब तक बरामदे पर बैटी रहना जब हम बाहर आएं आप गुसलखाने के रास्ते से वैठक में चली जाना यह किसने कहा था तो यह चीफ की दावत से कोस्चिन था तो यह जो है किसने कहा था यह सौमनात ने कहा था वहाँ पर स्यामलाल दिया था तो इस कोस्चिन पर चैलेंज होकर आपको ग्रेस मार्क एक तो कनफॉर्म मिल सकता है और कोस्चिन चैलेंज कैसे करें जब आंसर की मैं आपको यहां से बता रहा हूं कि कोस्चिन चैलेंज कैसे करें जब आंसर की निकले आप केवल हिंदी का नहीं हिंदी हो पेडागोजी हो ओडिया हो अंग्रेजी हो जिस पे लग रहा है कि आप कन्फॉर्म हैं और विद प्रूप के एक जैसे आप सोमनाद आप च को चैलेंज करें जिस संमीं आंसर की निकलेगा ओफीसियल आंसर की वेबसै के अदर hote अको चैलेंज करने होता है चैलेंज करने के लिए और वो 500 आपको refundable है कि आप अगर सही साबित हो जाते आपको board बुलाएगा एक date होगा कि आप अपना जो है copy दिखाई है ठीक है एक एक mark important होता है कोई भी question अगर आपको लग रहा है कि यह गलत है तो आप चैलेंज जरूर करें क्योंकि पैसा जो है refundable है आपका 500 रुपिया फिर से आ जाएगा जो भी पांसो कि करता है इस बार क्या करें पता नहीं पर जो भी है आपको refundable आजएगा तो इस लिए जो है आप जरूर चैलेंज करें ठीक है तो आप चैलेंज करेंगे वहाँ पर question पर challenge करेंगे और आप लेकर प्रूब देखाएंगे तो देखिए आपके लिए सबको grace मिल जागे जो सोमनात वाला question है ना चीफ की दावत से इसमें तो सबको grace मिल नहीं है कोई एक बच्चा भी कोई एक बंदा भी अगर कर दे challenge और प्रूब कर दे जाके वहाँ पर ठीक है प्रूब करना बहुत easy है तो सबको grace mark मिल जागए ऐसे पेडागोजी हो अंग्रेजी हो हिंदी हो या जो भी आपको लग रहे करेक्ट उत्तर है और वोड जो है ऑफिसेल वेबसाइट में आंसर की गलत लोड किया है आप को सिन पर जरूर चैलेंज करें और ऐसे grace mark आप पा सकते हैं तो cvd exam के लिए मैं